हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको अपने चैनल Sanvi Ki Pathshala में। दोस्तों, आज हम एक फिगर ऑफ स्पीच पढ़ेंगे जिसका नाम है Refrain। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम इस फिगर ऑफ स्पीच को बहुत ही डिटेल से विथ एग्जाम्पल समझेंगे। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। A refrain is a form of repetition in poem in which the same line or part of it is repeated at the end of each verse. मतलब जो Refrain है वो एक रिपीटेशन ऑफ सेम लाइन का है किसी भी पोएम में, चाहे वो एक पार्ट में भी हो सकता है या फिर, अ, कोई एक वर्स में भी हो सकता है। जैसे एक एग्जाम्पल के थ्रू आप अच्छे से समझेंगे इस टर्म को। जैसे यहाँ दोस्तों वाल्टिंग, वाल्टिंग मटिल्डा करके एक पोएम है, यहाँ पे लिखा हुआ है who will come a waltzing Matilda my darling, who will come a waltzing Matilda with me, waltzing Matilda and leading a water bag, who will come a waltzing Matilda with me. तो दोस्तों यहाँ पे, तो दोस्तों यहाँ पे वाल्टिंग मटिल्डा करके यहाँ पे रिपीटेशन है, यहाँ पे भी रिपीटेशन आपको देखने को मिला, यहाँ पे भी और लास्ट में भी। तो दोस्तों आप अब समझ गए होंगे कि Refrain आखिर क्या है। मतलब Refrain है वो रिपीटेशन ऑफ सेम लाइन है। और दोस्तों जो Refrain है वो पोएम का स्टार्टिंग लाइन भी रिपीटेशन हो सकता है जो Refrain कहलाता है, बीच में भी हो सकता है और पोएम के लास्ट में भी हो सकता है जो Refrain कहलाता है। दोस्तों आपको आपके माइंड में एक क्वेश्चन आता होगा कि आखिर पोएट Refrain का यूज क्यों करते थे। तो चलिए हम इस टॉपिक पे डिस्कस करते हैं। तो to create rhythm and rhyme. दोस्तों पोएट Refrain का यूज, अ, पोएम में रिदम मतलब एक पोएम अच्छी लगे सुनने में और रीडर को भी मज़ा लगे पढ़ने में और उस पोएम को सुनने में, एक ताल के साथ पोएम लिखा जाए, इसलिए Refrain का यूज किया जाता था। दूसरा है to emphasize a particular point, मतलब किसी भी पॉइंट को, किसी भी लाइन, अ, सेंटेंस को हाईलाइट करने के लिए, एम्फेसाइज करने के लिए, अ, Refrain का यूज करते थे पोइट। तीसरा है to makes the poem easy to memorise. दोस्तों Refrain जो मटिल्डा करके आपने पोएम देखा, तो दोस्तों उसमें आपने देखा कि उसमें कितने सारे रिपीटेशन था सेम लाइन का। तो इस तरह से वह पोएम अगर हम याद करेंगे तो वह जल्दी से याद हो जाएगा। इसलिए पोइट है वो Refrain का यूज करते थे ताकि पोएम को अच्छे से मेमोराइज जल्दी से कर सके। तो दोस्तों I hope यह फिगर ऑफ स्पीच आपको समझ में आई होगी। और अगर कोई भी क्वेरी हो या फिर कोई भी मिस्टेक लगे तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। और दोस्तों ऐसे ही नई फिगर ऑफ स्पीच के साथ साथ दूसरी वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए tata, bye bye, thank you.